यदि आपके घर में मंदिर है तो इंगास बातों का जरूर रखें ध्यान, नहीं तो आज हम पूजा स्थल को लेकर बात करें तो आपको ये बता दें कि हम मेंसे ऐसे अनेक लोग हैं जो दिन की शुरुआत पूजा पाट से करते हैं इसके साथ ही करीबन सभी के घरों में भगवान का एक छोटा सा मंदिर भी अवश्य होता है घरों में मंदिर होने से चारों तरफ सकारात्मा कूर्जा का संचार होगा है किन्तु कुछ लोगों के जरिये भूलवश ऐसे उनके काम कर दिया जाते हैं जिससे नकारात्मकूर्जा पैदा जन्म लेती है इसलिए अगर आपके घर में मंदिर हैं तो आपको कुछ खास बातों का अवश्य ध्यान रखना चाहिए घर के मंदिर में कभी भी तूटी हुई प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए वक्त वक्त पर इने साफ करते रहना चाहिए दैश कभी कभी ऐसा होता है कि आरती करने वाले दिये पर धूल की परत चड़ जाती है किन्तु ऐसा करना नकारात्म कूर्जा को बुलावा देने की तरह है इसलिए दिये हमेशा धूले हुए होने चाहिए पूजा करते वक्त हमेशा बालों को उड़कर रखना चाहिए जिससे बाहरी आवरणों का असर हम पर न पड़े दैश घर के मंदिर में शिवलिंग बड़ा नहीं होना चाहिए हमेशा छोटा शिवलिंग ही रखना चाहिए हमेशा पूजा स्थल में पीले या फिर लाल कपणों का इस्तिमाल कीजिए काले या भूरे या फिर सफेद वस्तरों का उप्योग वर्ग जित है